सहकार रेडियो पर आप सुन रहे हैं कहानियों का कारवां।
सहकार रेडियो के श्रोताओं को Geeta Chaube का नमस्कार। कहानियों का कारवां में आज सुनिए उपेन्द्रनाथ अश्क की कहानी डाची। काट यानी 10-20 सिरकियों के खेमों का छोटा सा एक गांव, जिसका नाम पी सिकंदर है कि मुसलमान जाट बाकर को अपने माल की ओर लालच भरी निगाहों से तकते देखकर चौधरी नंदू वृक्ष की छां में बैठे बैठे अपनी ऊंची घरघराती आवाज में ललकार उठा, रे रे अट्ठे के करे। और उसकी 6 फुट लंबी सुगठित देह जो वृक्ष के तने के साथ आराम कर रही थी तन गई और बटन टूटे होने के कारण मोटी खादी के कुर्ते से उसका विशाल वक्षस्थल और उसकी बलिष्ठ भुजाएं दृष्टिगोचर हो उठी। बाकर तनिक समीप आ गया। गर्द से भरी हुई छोटी नुकीली दाढ़ी और शरई मूछों के ऊपर गड्ढों में धसी हुई दो आंखों में निमिष मात्र के लिए चमक पैदा हुई और जरा मुस्कुराकर उसने कहा, डाची सारनी देख रहा था चौधरी, कैसी खूबसूरत और जवान है, देखकर आंखों की भूख मिटती है। अपनी माल की प्रशंसा सुनकर चौधरी नंदू का तनाव कुछ कम हुआ। प्रसन्न होकर बोला, किससे सांड, कौन सी डाची? वह परली तरफ से चौथी, बाकर ने संकेत करते हुए कहा। वृक्ष ओका के घने पेड़ की छां में 8-10 ऊंट बंधे हुए थे। उन्हीं में से एक जवान सारनी अपनी लंबी सुंदर और सुडौल गर्दन बढ़ाए घने पत्तों में मुंह मार रही थी माल मंडी में। दूर जहां तक नजर जाती थी, बड़े बड़े ऊंचे ऊंटों, सुंदर सारनियों, काली मोटी बेडौल भैंसों, सुंदर नागौरी सींगों वाले बैलों और गायों के सिवा कुछ दिखाई नहीं देता था। गधे भी थे पर न होने के बराबर, अधिकांश तो ऊंट ही थे। बहावल नगर के मरुस्थल में होने वाली माल मंडी में उनका आधिक्य था। स्वाभाविक भी है, ऊंट रेगिस्तान का जानवर है। इस रेतीले इलाके में आम दरख्त, खेती बाड़ी और बारबदारी का काम उसी से होता है। पुराने समय में गायें 10-10 और बैल 15-15 रुपए में मिल जाते थे, तब भी अच्छा ऊंट 50 से कम में हाथ नहीं लगता था।
और अब भी जब इस इलाके में नहर आ गई है, पानी की इतनी किल्लत भी नहीं रही, ऊंट का महत्व कम नहीं हुआ है बल्कि बढ़ा ही है। सवारी के ऊंट 200-200 से 300-300 तक में पाए जाते हैं और बाही तथा बारबदारी के भी 80-100 से कम में हाथ नहीं आते। तनिक और आगे बढ़कर बाकर ने कहा, सच कहता हूँ चौधरी, इस जैसी सुंदर सारणी मुझे सारी मंडी में दिखाई नहीं दी। हर्ष से नंदू का सीना दुगना हो गया। बोला, आए की कह, ई तो सगली फूट रही है, हूं तो इन्हें चारा फलूस नहीं दिया करूं। यह एक ही क्या, यह तो सभी सुंदर हैं। मैं इन्हें चारा और फलूसी, ज्वार और मोट देता हूँ। धीरे से बाकर बोला, बेचोगे इसे? नंदू ने कहा, ईठे बेचने लिए तो लाया हूं। तो फिर बताओ कितने की दोगे? नंदू ने नक्श सिक तक बाकर पर दृष्टि डाली और हंसते हुए बोला, तन्ने चाहिए जैका तेरी धन्नी बेई मोल लैसी। तुझे चाहिए या तू अपने मालिक के लिए मोल ले रहा है? मुझे चाहिए, बाकर ने दृढ़ता से कहा। नंदू ने उपेक्षा से सिर हिलाया। इस मजदूर की यह बिसात कि ऐसी सुंदर सारणी मोल ले। बोला, तू की लैसी? बाकर की जेब में पड़े 150 के नोट जैसे बाहर उछलने के लिए व्यग्र हो उठे। तनिक जोश के साथ उसने कहा, तुम्हें इससे क्या, कोई भी ले, तुम्हें तो अपनी कीमत से गरज है, तुम मोल बताओ। नंदू ने उसके जीर्ण शीर्ण कपड़ों, घुटनों से उठे हुए तहमत और जैसे नूह के वक्त से भी पुराने जूतों को देखते हुए टालने के विचार से कहा, है जा जा, तू इशी विशी ले आई, ईगो मोल तो 8 बिशी सू, घाट के नहीं। जा जा, तू कोई ऐसी वैसी साड़नी खरीद ले, इसका मूल्य तो 160 से कम नहीं। एक निमिष के लिए बाकर के थके हुए व्यथित चेहरे पर आह्लाद की रेखा छलक उठी। उसे डर था कि कहीं चौधरी ऐसा मोल ना बता दे जो उसकी बिसात से भी बाहर हो। पर जब अपनी जबान से ही उसने 160 बताए तो उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। 150 तो उसके पास थे ही, यदि इतने पर भी चौधरी न माना तो 10 रुपए वह उधार ले लेगा। भावता तो उसे करना आता न था। झट से उसने 150 के नोट निकाले और नंदू के आगे फेंक दिया। बोला, गिन लो, इनसे अधिक मेरे पास नहीं है, अब आगे तुम्हारी मर्जी। नंदू ने अन्य मनस्कता से नोट गिनने आरंभ कर दिए, पर गिनती खत्म करते ही उसकी आंखें चमक उठी। उसने तो बाकर को टालने के लिए ही मूल्य 160 बता दिया था, नहीं तो मंडी में अच्छी से अच्छी डाची 150 में मिल जाती और उसके तो 140 पाने की भी कल्पना उसने स्वप्न में न की थी। पर शीघ्र ही मन के भावों को छिपाकर और जैसे बाकर पर एहसान का बोझ लादते हुए नंदू बोला, साड़ तो मेरी 200 की है, पड़ जा सगी मोल मियाँ तन्ने 10 छाणिया।
सारनी तो मेरी 200 की है, पर जा, सारी कीमत में से तुम्हें 10 रुपए छोड़ दिए। और यह कहते कहते उठकर उसने सारनी की रस्सी बाकर के हाथ में दे दी। क्षण भर के लिए उस कठोर व्यक्ति का जी भर आया। यह सारनी उसके यहाँ पैदा हुई और पली थी। आज पाल पोसकर उसे दूसरों के हाथ सौंपते हुए उसके मन की कुछ ऐसी दशा हुई जो लड़की को ससुराल भेजते हुए पिता की होती है। जरा कांपती आवाज में स्वर को तनिक नर्म करते हुए उसने कहा, आ सारनी सोरी रहड़ी, तू इन्हें रेहड़ में घेर दे। यह सारनी अच्छी तरह से रखी गई है, तू इसे यूं ही मिट्टी में न रोल देना। ऐसे ही जैसे ससुर दामाद से कह रहा हो, मेरी लड़की लाड़ों से पली है, देखना इसे कष्ट न देना। आह्लाद के एक पंख पर उठते हुए बाकर ने कहा, तुम जरा भी चिंता ना करो, जान देकर पालूंगा। नंदू ने नोट अंटी में संभालते हुए सूखे हुए गले को जरा तर करने के लिए घड़े से मिट्टी का प्याला भरा। मंडी में चारों ओर धूल उड़ रही थी। शहरों की माल मंडियों में भी जहां बीसियों स्थायी नल लग जाते हैं और सारा सारा दिन छिड़काव होता रहता है, धूल की कमी नहीं होती। फिर रेगिस्तान की मंडी पर तो धूल का ही साम्राज्य था। गन्ने वाले की गडेरियों पर, हलवाई के हलवे और जलेबियों पर और खोचे वाले के दही बड़े पर सब जगह धूल का पूर्णाधिकार था। घड़े का पानी टांचियों द्वारा नहर से लाया गया था, पर यहाँ जाते जाते वह कीचड़ जैसा गंदला हो जाता था। नंदू का ख्याल था कि निथरने पर पिएगा, पर गला कुछ सूख रहा था। एक ही घूंट में प्याले को खत्म करके नंदू ने बाकर से भी पानी पीने के लिए कहा। बाकर आया था तो उसे गजब की प्यास लगी हुई थी, पर अब उसे पानी पीने की फुर्सत कहाँ। वह रात होने से पहले पहले गांव पहुंचना चाहता था। डाची की रस्सी पकड़े वह धूल को चीरता हुआ सा चल पड़ा। बाकर के दिल में बड़ी देर से एक सुंदर और युवा डाची खरीदने की लालसा थी। जाति से वह कमीन था। उसके पूर्वज कुम्हारों का काम करते थे, किंतु उसके पिता ने अपना पैतृक काम छोड़कर मजदूरी करना ही शुरू कर दिया था। उसके बाद बाकर भी इसी से अपना और छोटे से कुटुंब का पेट पालता आ रहा था। वह काम अधिक करता हो यह बात न थी, काम से उसने सदैव ही जी चुराया था। चुराता भी क्यों ना, जब उसकी पत्नी उससे दुगना काम करके उसके भार को बटाने और उसे आराम पहुंचाने के लिए मौजूद थी। कुटुंब बड़ा ना था, वह एक एक उसकी पत्नी और एक नन्ही सी बच्ची, फिर किस लिए वह जी हलकान करता। पर क्रूर और बेपीर विधाता, उसने उसे सुख की उस नींद से जगाकर अपना उत्तरदायित्व समझाने पर बाध्य कर दिया। उसे बता दिया कि जीवन में सुख ही नहीं, आराम ही नहीं, दुख भी है, परिश्रम भी है।
5 वर्ष हुए उसकी वही आराम देने वाली प्यारी पत्नी सुंदर गुड़िया सी लड़की को छोड़कर परलोक सिधार गई। मरते समय अपनी सारी करुणा को अपनी फीकी और श्रीहीन आंखों में बटोर कर उसने बाकर से कहा, मेरी रजिया अब तुम्हारे हवाले है, इसे कष्ट न देना। इसी एक वाक्य ने बाकर के समस्त जीवन के रुख को पलट दिया। अपनी मृत्यु के बाद ही वह अपनी विधवा बहन को अपने गांव में ले आया और अपने आलस्य को छोड़कर अपनी मृत पत्नी की अंतिम अभिलाषा को पूर्ण करने में संलग्न हो गया था। वह दिन रात काम करता था, बल्कि अपनी मृत पत्नी की उस धरोहर को, अपनी उस नन्ही सी गुड़िया को भांति भांति की चीजें लाकर प्रसन्न रख सके। जब भी कभी वह मंडी को जाता तो नन्ही सी रजिया उसकी टांगों से लिपट जाती और अपनी बड़ी बड़ी आंखें उसके गर्द से अटे हुए चेहरे पर जमा कर पूछती, अब्बा मेरे लिए क्या लाए हो? तो वह उसे अपनी गोद में ले लेता और कभी मिठाई और कभी खिलौने से उसकी झोली भर देता। तब रजिया उसकी गोद से उतर जाती और अपनी सहेलियों को अपने खिलौने या मिठाई दिखाने के लिए भाग जाती। यही गुड़िया जब 8 वर्ष की हुई तो एक दिन मचलकर अपने अब्बा से कहने लगी, अब्बा अब तो डाची लेंगे, अब्बा हमें डाची दे दो। भोली भाली निरीह बालिका, उसे क्या मालूम था कि वह एक विपन्न साधनहीन मजदूर की बेटी है, जिसके लिए डाची खरीदना तो दूर रहा, डाची की कल्पना भी पाप है। रूखी हंसी हंसकर बाकर ने उसे अपनी गोद में लिया और बोला, रज्जो तू तो खुद डाची है। पर रजिया न मानी। उस दिन मशीर माल अपनी सारनी पर चढ़कर अपनी छोटी लड़की को अपने आगे बिठाए 2-4 मजदूर लेने के लिए अपनी इसी काट में आए थे। तभी रजिया के नन्हे से मन में डाची पर सवार होने की प्रबल आकांक्षा पैदा हो उठी और उसी दिन से बाकर की रही सही अकर्मण्यता भी दूर हो गई। उसने रजिया को टाल तो दिया था, पर मन ही मन उसने प्रतिज्ञा कर ली थी कि वह अवश्य रजिया के लिए एक सुंदर सी डाची मोल लेगा। उसी इलाके में जहां उसकी आय की औसत साल भर में 3 आने रोजाना भी न होती थी, अब 8-10 आने हो गई। दूर दूर के गांव में अब वह मजदूरी करता, कटाई के दिनों में दिन रात काम करता, फसल काटता, दाने निकालता, खलिहानों में अनाज भरता, नीरा डालकर भूसे के कूप बनाता, बिजाई के दिनों में हल चलाता, क्यारियां बनाता, बिजाई करता। उन दिनों उसे 5 आने से लेकर 8 आने रोजाना तक मजदूरी मिल जाती। जब कोई काम न होता तो प्रातः उठकर 8 कोस की मंजिल मारकर मंडी जा पहुंचता और 8-10 आने की मजदूरी करके ही लौटता। उन दिनों वह रोज 6 आने बचाता आ रहा था। इस नियम में उसने किसी तरह की ढील न होने दी। उसे जैसे उन्माद सा हो गया था। बहन कहती, बाकर, अब तो तुम बिल्कुल ही बदल गए हो। पहले तो तुमने कभी ऐसा जी तोड़ मेहनत न की। बाकर हंसता और कहता, तुम चाहती हो मैं आयु भर निठल्ला रहूं? बहन कहती, निकम्मा बैठने को तो मैं नहीं कहती, पर सेहत गवाकर रुपया जमा करने की सलाह भी नहीं दे सकती। ऐसे अवसर पर सदैव बाकर के सामने उसकी मृत पत्नी का चित्र खिंच जाता। उसकी अंतिम अभिलाषा उसके कानों में गूंज जाती। वह आंगन में खेलती हुई रजिया पर एक स्नेह भरी दृष्टि डालता और विषाद से मुस्कुराकर फिर अपने काम में लग जाता था। और आज 1.5 वर्ष के कड़े परिश्रम के बाद अपनी चीर संचित अभिलाषा पूरी कर सका था। उसके एक हाथ में सारनी की रस्सी थी और नहर के किनारे किनारे वह चला जा रहा था। सांझ की बेला थी। पश्चिम की ओर डूबते सूरज की किरणें धरती को सोने का अंतिम दान कर रही थीं। वायु में ठंडक आ गई और कहीं दूर खेतों में टिटहरी टीहू टीहू करती उड़ रही थी। बाकर के मन में अतीत की सब बातें एक एक करके आ रही थीं। इधर उधर कभी कभी कोई किसान अपने ऊंट पर सवार जैसे फुदकता हुआ निकल जाता था और कभी कभी खेतों में वापस आने वाले किसानों के लड़के बैलगाड़ी में रखे हुए घास पट्टे के गट्टों पर बैठे बैलों को पुचकारते किसी गीत का एकाध बंद गाते या बैलगाड़ी के पीछे बंधे हुए चुपचाप चले आने वाले ऊंटों को थुथनियों से खेलते चले जाते थे। बाकर ने जैसे स्वप्न से जागते हुए पश्चिम की ओर अस्त होते हुए अंशुमाली की ओर देखा, फिर सामने की ओर शून्य में नजर दौड़ाई। उसका गांव भी बहुत दूर था। पीछे की ओर हर्ष से देखकर और मौन रूप से चले आने वाली सारणी को प्यार से पुचकार कर वह और भी तेजी से चलने लगा, कहीं उसके पहुंचने से पहले रजिया सो न जाए, इसी विचार से। मशीर माल की काट नजर आने लगी। यहाँ से उसका गांव समीप ही था, यही कोई 2 कोस। बाकर की चाल धीमी हो गई और इसके साथ ही कल्पना की देवी अपनी रंग बिरंगी तुलिका से उसके मस्तिष्क के चित्रपट पर तरह तरह की तस्वीरें बनाने लगी। बाकर ने देखा उसके घर पहुंचते ही नन्ही रजिया आलास से नाचकर उसकी टांगों में लिपट गई है और फिर डाची को देखकर उसकी बड़ी बड़ी आंखें आश्चर्य और उल्लास से भर गई हैं। फिर उसने देखा वह रजिया को आगे बैठाए सरकारी नहर के किनारे किनारे डाची पर भागा जा रहा है। शाम का वक्त है, ठंडी ठंडी हवा चल रही है और कभी कभी कोई पहाड़ी कौवा अपने बड़े बड़े पंख फैलाकर अपनी मोटी आवाज में दो एक बार कांव कांव करके ऊपर से उड़ता चला जाता है।
रजिया की खुशी का पारावार नहीं है। वह जैसे हवाई जहाज में उड़ी जा रही है। फिर उसके सामने आया कि वह रजिया के लिए बहावल नगर की मंडी में खड़ा है। नन्ही रजिया मानो भौचक्की सी, हैरान और आश्चर्यचकित सी चारों ओर अनाज के इन बड़े बड़े ढेरों, अनगिनत छकड़ों और हैरान कर देने वाली चीजों को देख रही है। बाकर उसे सबकी कैफियत दे रहा है। एक दुकान पर ग्रामोफोन बजने लगता है। बाकर रजिया को वहां ले जाता है। लकड़ी के एक डिब्बे में किस तरह गाना निकल रहा है, कौन इसमें छिपा गा रहा है, यह सब बातें रजिया के समझ में नहीं आती। और यह सब जानने के लिए उसके मन में जो कुतूहल है, जो जिज्ञासा है, वह उसकी आंखों से टपकी पड़ती है। वह अपनी कल्पना में मस्त काट के पास से गुजरा जा रहा था कि सहसा कुछ विचार आ जाने से रुका और काट में दाखिल हुआ। मशीर माल की काट कोई बड़ा गांव नहीं था। इधर के सब गांव ऐसे ही हैं, ज्यादा हुए तो 30 छप्पर हो गए। कड़ियों की छत का या पक्की ईंटों का मकान इस इलाके में अभी नहीं था। खुद बाकर की काट में 15 घर थे। घर क्या, झुग्गियां थीं। सिरकियों के खेमे जिन्हें झोपड़ियों का नाम भी नहीं दिया जा सकता था। मशीर माल की काट भी ऐसे ही 20-25 झुग्गियों की बस्ती थी। केवल मशीर माल का निवास स्थान कच्ची ईंटों से बना था, पर छत छप्पर की ही थी। बाकर नानक बढ़ई की झुग्गी के सामने रुका। मंडी जाने से पहले वह यहाँ डाची का गदरा बनाने के लिए दे गया था। उसे ख्याल आया कि यदि रजिया ने सारनी पर चलने की जिद की तो वह उसे कैसे टाल सकेगा। इसी विचार से वह पीछे मुड़ आया था। उसने नानक को दो एक आवाजें दी। अंदर से शायद उसकी पत्नी ने उत्तर दिया, घर में नहीं है, मंडी गए हैं। बाकर का दिल बैठ गया। वह क्या करे यह न सोच सका। नानक यदि मंडी गया है तो गदरा क्या खाक बना गया होगा। फिर उसने सोचा शायद बनाकर रखा ही हो। इससे उसे कुछ सांत्वना मिली। उसने फिर पूछा, मैं सारनी का पालान लेने आया हूँ, वह बना या नहीं? जवाब मिला, हमें नहीं मालूम। बाकर का आधा उल्लास जाता रहा। बिना गदरे के वह डाची को क्या लेकर जा सकेगा। नानक होता तो उसका गदरा चाहे न बना होता, कोई दूसरा ही मांग कर दे देता। यह विचार आते ही उसने सोचा, चलो मशीर माल से मांग लें, उनके तो इतने ऊंट रहते हैं, कोई न कोई पुराना पलान होगा ही, अभी उसी से काम चला लेंगे, तब तक नानक नया गदरा तैयार कर देगा। यह सोचकर वह मशीर माल के घर की ओर चल पड़ा।
अपनी मुलाजमात के दिनों में मशीर माल साहब ने पर्याप्त धनोपार्जन किया था। जब इधर नहर निकली तो उन्होंने अपने पद और प्रभाव के बल पर रियासत में कौड़ियों के मोल कई मुरब्बे जमीन ले ली थी। अब नौकरी से अवकाश ग्रहण कर यहीं रह रहे थे। राहक रखे हुए थे, आय खूब थी और मजे से जीवन व्यतीत हो रहा था। अपनी चौपाल में एक तख्तपोश पर बैठे हुए हुक्का पी रहे थे। सिर पर श्वेत साफा, गले में श्वेत कमीज, उस पर श्वेत जैकेट और कमर में दूध जैसे रंग का तहमद। गर्द से अटे हुए बाकर को सारनी की रस्सी पकड़े आते देखकर उन्होंने पूछा, कहो बाकर, कहाँ से आ रहे हो? बाकर ने झुककर सलाम करते हुए कहा, मंडी से आ रहा हूँ मालिक। यह डाची किसकी है? मेरी ही है मालिक, अभी मंडी से ला रहा हूँ। कितने की लाए हो? बाकर ने चाहा कह दे 8 बीसी की लाया हूँ। उसके ख्याल में ऐसी सुंदर डाची 200 में भी सस्ती थी, पर मन न माना। बोला, हुजूर मांगता तो 160 था, पर 7.5 बीसी में ही ले आया हूँ। मशीर माल ने एक नजर डाची पर डाली। वे स्वयं अरसे से एक सुंदर सी डाची अपनी सवारी के लिए लेना चाहते थे। उसके डाची तो थी, पर पिछले वर्ष उसे सीमक ऊँटों की एक बीमारी हो गई थी और यद्यपि नील इत्यादि देने से उसका रोग तो दूर हो गया था, पर उसकी चाल में वह मस्ती वह लचक न रही। यह डाची उनकी नजरों में जच गई। क्या सुंदर और सुडौल अंग है, क्या सफेदी गायल भूरा भूरा रंग, क्या लचलचाती लंबी गर्दन। बोले, चलो हमसे 8 बीसी ले लो, हमें एक डाची की जरूरत है, 10 तुम्हारी मेहनत के रहे। बाकर ने फीकी हंसी हंसते हुए कहा, हुजूर अभी तो मेरा चाव ही पूरा नहीं हुआ। मशीर माल उठकर डाची के गर्दन पर हाथ फेरने लगे। वाह, क्या असील जानवर है। प्रकट बोले, चलो 5 और ले लेना। और उन्होंने आवाज दी, नूरे, अरे ओ नूरे। नौकर भैंसों के लिए पट्ठे कतर रहा था। गंडासा हाथ में लिए भागा आया। मशीर माल ने कहा, यह डाची लेकर बांध दो 165 रुपए में, कहो कैसी है? नूरे ने हद बुद्धि से खड़े बाकर के हाथ से रस्सी ले ली और नक्श से सिक तक एक नजर डाची पर डालकर बोला, खूब जानवर है। यह कहकर नौहरे की ओर चल पड़ा। तब मशीर माल ने अंटी से 60 रुपए के नोट निकालकर बाकर के हाथ में देते हुए मुस्कुराकर कहा, अभी एक राहक देखकर गया है, शायद तुम्हारी ही किस्मत के थे। अभी ये रख लो, बाकी के 1-2 महीने तक पहुंचा दूंगा। हो सकता है तुम्हारी किस्मत से पहले ही आ जाएं।
और बिना कोई जवाब सुने वे नौहरे की ओर चल पड़े। नूरा फिर चारा कतरने लगा था। दूर ही से आवाज देकर उन्होंने कहा, भैंसे का चारा रहने दे, पहले डाची के लिए गवारे का नीरा कर डाल, भूखी मालूम होती है। और पास जाकर सारनी की गर्दन सहलाने लगी। कृष्ण पक्ष का चांद अभी उदय नहीं हुआ था। विजन में चारों ओर कुहासा छा रहा था। सिर पर दो एक तारे निकल आए थे और दूर बबूल और ओका के वृक्ष बड़े बड़े काले सियाह धब्बे बना रहे थे। फोक की एक झाड़ी की ओट में अपनी काट के बाहर बाकर बैठा उस क्षीण प्रकाश को देख रहा था जो सरकंडों से छीन छीन कर उसके आंगन से आ रहा था। जानता था रजिया जागती होगी, उसकी प्रतीक्षा कर रही होगी। वह इस इंतजार में ही था कि दिया बुझ जाए, रजिया सो जाए, वह चुपचाप अपने घर में दाखिल हो। तो श्रोताओं, आप सुन रहे थे उपेन्द्रनाथ अश्क की कहानी डाची। कहानी आपको कैसी लगी? फेसबुक पर या यूट्यूब पर कार्यक्रम के कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप हमसे व्हाट्सएप पर जुड़ना चाहते हैं तो 9617226783 पर नाम और जिला लिखकर भेजें। यूट्यूब से जुड़ने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर जुड़ने के लिए पेज लाइक करें। अधिक जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.sahkarradio.com देखें। तो अगली कहानी के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिए अनुमति मुझे यानी Geeta Chaube को। नमस्कार।
सहकार रेडियो पर आप सुन रहे थे कहानियों का कारवां।